हाली में बॉलीवुट के मशूर रैपर और सिंगर योयो हनी सिंग की पतनी शालीनी ने उन पर घरीलू हिंसा का मामला दर्च कराया था अब हनी सिंग ने सोशल मीडिया पर अपना बायान शेयर कर इन आरोपों को जूटा बताया है अपने इस प्रेस नोट में रैपर ने लिखा है मैंने आज से पहले कभी कोई प्रेस नोट जारी नहीं किया है क्योंकि उस वक्त सारी बाते सर्फ मेरे बारे में हुआ करती थी कई बार मुझे लेकर गलत मीडिया कवरेज हुई मेरे गानों को लेकर बाते हुई मेरी तबियत को लेकर बहुत कुछ कहा गया लेकिन मैंने कुछ नहीं कहा लेकिन इस बार बात मेरे परिवार को लेकर हो रही है मेरी बहन को लेकर हो रही है जिन्होंने मेरे बुरे वक्त में मेरा साथ दिया है ये सारे आरोब जो हम पर लगाए गए हैं ये आरोब हमें बदनाम करने के लिए ही लगाए गए हैं मैं पिछले 15 साल से इस इंडरस्ट्री से जुड़ा हुँ मैंने देश भर के तमाम कलाकारों और संगीतकार के साथ मिल कर काम किया है मेरी पत्नी के साथ मेरे रिष्टों से हर कोई वाकिफ है इतना ही नहीं मेरी पत्नी मेरी क्रू का भी पिछले एक दशक से हिस्सा रही है इसके साथ ही वो मेरे साथ हर इवेंट, शूटिंग, मीटिंग्स में जाती रहती है इन सारे आरोपों को मैं गलत मानता हूँ मैं अब इस बारे में जादा बात नहीं करूंगा क्योंकि ये मामला अब कोट में जा चुका है मुझे इस देश की नियाए पालिका पर पूरा भरोसा है जहां मैं पूरी तरह से सच के सामने आने का इंतजार कर रहा हूँ ऐसे समय में चाहता हूँ जितने भी मेरे फैंस और चाहने वाले हैं वो मेरे बारे में कोई भी गलत निशकर्ष ना निकाले मुझे विश्वास है कि नियाए मिलेगा और सचाए की जीत होगी हमेशा की तरह मैं अपने प्रशंशकों और शुपचिंतकों के प्यार और समर्थन के लिए आभारी हूँ जिन्होंने मुझे कड़ी मेहनत करने और अच्छा संगीत बनाने के लिए प्रेविद किया चुपाने की कोशिश करता रहा है उन पर मादक द्रव्यों के सेवन और यहां तक की एक पंजाबी फिल्म अभी मेत्री के साथ समन्द रखने का भी आरोप लगाया है मुख्य मेट्रोपोलिटियन मजिस्ट्रे तानिया सिंग ने शिकायत पर संग्यान लेते हुए हनी सिंग को 28 अगस्त को पेश होने का नोटिस जारी किया है अपने शांदार डांस के जरिये फैंस की दिलों में जगह बनाने वाली अभीनेत्री नौरा फतही ने हाल ही में ट्रडिशनल इंडियन साडी में अपना खुबसूरत फोटो शूट करवाया है यह तस्वीरे शोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है लाल बॉडर वाली चिकन कारी साडी और मरून ब्लाउस पहने नौरा इन तस्वीरों में काफी खुबसूरत लग रही है अपने लुक को नौरा ने हेवी जुलरी के साथ पूरा किया इसके साथ ही बोल्ड, रेड लिप्स्टिक, गालो पर, रोजी ब्लस्ट और माथे पर बिंदी ने नौरा के लुक में चार चांद लगा दिये इन तस्वीरों को नौरा ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है नौरा फतही इन दिनों अपनी आगामे फिल्म भुस्दा प्राइड ओफ इन्यप के प्रमोशन में व्यस्त है बिग बॉस में अपनी क्यूटनेस से सबके दिलों को जीतने वाली शेहनाज गिल इन दिनों अपने ग्लैमरूस लुक की वज़ह से सुर्खियों में रहने लगी है आए दिन अपनी खुबसूरत तस्वीरों को शेयर करने वाली शेहनाज ने हाली में अपनी कुछ ऐसी तस्वीरें अपने फैंस के साथ इंस्टाग्राम पर शेयर की हैं जिन्हें देख आप भी उनसे अपनी नजरें नहीं हटा पाएंगे इन तस्वीरों में शेहनाज बेज आउटफिट में काफी अट्रैक्टिव लग रही है इन तस्वीरों में शेहनाज अपने शौट हेयर में नजरा रही है फैंस को भी शेहनाज का यहाँ बदला हुआ लुक काफी पसंदा रहा है शेहनाज का यहाँ फोटो शूट सेलिब्रिटी फोटोग्राफर डबू रतनानी ने किया है इससे पहले भी डबू रतनानी शेहनाज का फोटो शूट कर चुके है शेहनाज जल्द ही दिल जीत दो साच के साथ फिल्म होसला रख में नजराने वाली है फैंस दोनों को साथ में देख के काफी एक्साइटेड है अभिनीतरी करीना कपूर खान जो सोशल मीडिया पर काफी अक्टिव रहती है ने अब अपने दोनों बेटों जेह और तैमूर के बच्पन की तस्वीरे शेयर की है हालाकि जेह की फोटो में करीना ने उनका चेहरा छिपाया हुआ है फोटो शेयर करते हुए करीना ने लिखा करीना के फैंस उनके बच्चों के बारे में जानने के लिए हमेशा उटसुक रहते हैं करीना के बड़े बेटे तैमूर अली खान तो तब से ही लाइम लाइट में रहे हैं जब से उनका जनम हुआ है ह Mumbai के चोटे बेटे जेह को ले करिणा और सेफ ने लायम लाइट से दूर रखने है और अब जब जब कारिणा जेह की तस्वीर शेयर करती हैं तो उनके चहरे की जगह इमोजी का प्रेच करती है वर्क फ्रेंट की बात करने तो करीना फिल्म लाल सिंग चड़ा में नजर आने वाली है फिल्म में करीना के साथ आमिर खान लीड रोल में है करीना ने प्रेगनेंसी के दौरान ही फिल्म की शूटिंग की थी आने तोंखना में लाल सितotर्न है एखने आपर घ्रोल में लाए करेड़ कि चल दो एखना जा डिंद आना। सब्सक्राइब जाए कि भाई जाए कि भाई कि अहे में, गाई में काया लिआ कि उ quiere फिर den आले में सॉमा जाने कि कोपे भाई में ठेल他說नoster, साले हुपी Łamay सुमा अइमा हि dzi कर दो, मां एससं ऑभामा में खोर भाई कि आव दोर लिव्胖 करन मां कि आणे निक सेंटर हुए अभिनीता और मॉडल मिलंद सोमंद अक्सर सुर्खियों में बने रहते हैं इस वक्त मिलंद का एक बड़ा ही मज़िदार वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में मिलंद सोमंद रात को बीच सड़क पर बैठ कर नहा रहे हैं वीडियो में मिलिंद काफी मज़िदार अंदाज में नहाते हुए गाना गा रहे हैं ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए वीडियो को इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए उन्होंने लिखा शूट मज़दार है गर्म पानी ठंडे बारिश मौनसून में आदी रात जो लोग सोचते रहते हैं कि क्या मैं पुश अप्स और दोड़ने के अलावा कुछ भी करता हूँ यहाँ एक और बात है मूवी आ रही है इस वीडियो में मिलिंद को देख उनके फैंस भी हरान रह गए लोग उन से पूछ रहे हैं कि यह कौन सी नई एक्सराइज है जो आप कर रहे हैं मिलिंद अक्सर अपने शांदार वर्काउट वीडियो फैंस के साथ शेयर करते रहते हैं जिन्हें फैंस काफी पसंद करते हैं बतादे कि मिलिंद सोमन जल्द ही इंडियास नेक्स्ट टॉप मॉडल में बतार जज नजर आने वाले हैं इस शो में मेलिंद के साथ अनुशा डान डेकर और मलाइका अरोडा भी नजर आएंगी शो एम टीवी पर जल्द ही शुरू होने वाला है जिसका प्रोमो हाली में रिलीस किया गया है अलो मैं ऐसे ओर आलो मैंस कि अईथ भू Chu तोड़ा दूरे दीर है आगे हुआ हुआ जिरी हैंगे नख भाण झाल, जोंको जोगों हुआओ Кजा, करेंजिए ना गेजिए सकते हो लिए झाल, चाल, जात गड़ीजिए यहाँ झाल, झाल, ईंग झाल, झाल, झाल झाल, झाल, यहाँ मैं आपकी करा आप नहीं, मैं यहाँ है